नमस्कार, जोहार, आदाब। Clean news संथाल परगना में आपका स्वागत है। आप जानेंगे खबर संपूर्ण संथाल परगना से। खबर के लिए रुक करते सबसे पहले गोड्डा। 231 करोड़ की परिसंपत्तियां वितरित, दर्जनों योजनाओं का हुआ शिलान्यास। पोड़ियाहाट विधायक प्रदीप यादव ने कहा कि सूबे की हेमंत सरकार ने कोरोना काल में विपरीत परिस्थितियों से लड़ते हुए जनहित में बेहतर काम किए हैं। कृषि ऋण माफी और योजनाओं में बीपीएल की बाध्यता खत्म करने से सरकार की साख बढ़ी है। वे मंगलवार को जिला प्रशासन की ओर से गोड्डा जिला में आयोजित विकास मेला में बतौर मुख्य अतिथि बोल रहे थे। राज्य सरकार के एक वर्ष पूरे होने पर आयोजित कार्यक्रम में जिला प्रशासन की ओर से 231 करोड़ की परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। हेमंत की हिम्मत से प्रदेश की जनता त्रस्त। सरकार के एक वर्ष पूरा होने पर गोड्डा विधायक अमित मंडल ने आवासीय कार्यालय में सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि हेमंत सरकार के एक वर्ष पूरा होने पर प्रदेश भर में बड़े बड़े आयोजन के माध्यम से उपलब्धियों को गिनाया जा रहा है। सरकार कह रही है कि प्रदेश का खजाना खाली है। ऐसे में सरकार प्रदेश में सैकड़ों स्थानों पर भव्य समारोह का आयोजन कर करोड़ों रुपए का खर्च कैसे कर रही है। सरकार अपनी पीठ थपथपाने के लिए जनता की गाड़ी कमाई को बर्बाद कर रही है। आज जिले में न सड़क का काम चल रहा है, न सिंचाई का काम चल रहा है। कहा कि हेमंत की हिम्मत से प्रदेश की जनता त्रस्त हो रही है। सीएम ने किया विद्युत सब स्टेशन का उद्घाटन। गोड्डा कॉलेज में सरकार के एक साल पूरे होने पर आयोजित विकास मेले में मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जिले के दो विद्युत सब स्टेशन ऑनलाइन उद्घाटन किया। इसमें पोड़ियाहाट प्रखंड में लाठीबाड़ी, ठाकुरगंगटी प्रखंड में मोप पहाड़ी विद्युत सब स्टेशन शामिल है, जिस पर करीब 1.5 साल से काम चल रहा था। मौके पर पोड़ियाहाट विधायक प्रदीप यादव, महागामा विधायक दीपिका पांडे सिंह सहित बिजली विभाग के अधिकारी व कार्य में लगी एजेंसी ईस्ट इंडिया उद्योग लिमिटेड के अधिकारी शामिल थे। गोड्डा जिले के सभी पिकनिक स्पॉट पर बढ़ाई गई सुरक्षा व्यवस्था। वर्ष 2020 समापन पर है। धार्मिक स्थल के साथ साथ पिकनिक स्पॉट पर लोगों की आवाजाही बढ़ने लगी है। कोरोना संक्रमण काल व जारी गाइडलाइन को लेकर इस बार जिला प्रशासन भी विशेष चौकसी बरत रहा है। वहीं दूसरी ओर जिले के प्रमुख पिकनिक स्पॉट की सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है। जिन जगहों पर दुर्घटना की आशंका है वैसे जगहों पर भी एहतियात बरती जा रही है। इसके साथ ही नव वर्ष के जश्न को लेकर दोपहिया वाहन चालक पर भी पुलिस की नजर है, जो तेजी से गति से वाहन चलाते हैं। इसके साथ ही पुलिस इस बार शराब की तस्करी पर भी नजर है। खबर दुमका से। दुमका सहित 10 ट्रेनों के परिचालन की मंजूरी। झारखंड में 13 ट्रेनों के परिचालन को रेल मंत्रालय ने मंजूरी दे दी। रांची रेल मंडल से चलने वाली 10 ट्रेनों के परिचालन पर भी सहमति बनी है। ज्ञात हो कि सांसद संजय सेठ ने पिछले दिन रेल मंत्री समेत रेलवे बोर्ड के चेयरमैन को ट्रेनों के परिचालन को लेकर मांग पत्र सौंपा था। इन ट्रेनों के परिचालन को अंतिम सहमति रांची रेल मंडल समेत झारखंड के अन्य रेल मंडल को मिल चुकी है।
सरकार की पहली वर्षगांठ पर तोहफों की बारिश। हेमंत सरकार की पहली वर्षगांठ पर मंगलवार को दुमका आउटडोर स्टेडियम में भव्य कार्यक्रम का आयोजन कर जनता को विभिन्न योजनाओं की सौगात दी गई। सूबे के परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने शिकारीपाड़ा के विधायक नलिन सोरेन और दुमका विधायक बसंत सोरेन की मौजूदगी में 1,66,10,43,900 रुपए की योजनाओं का ऑनलाइन शिलान्यास, उद्घाटन और परिसंपत्तियों का वितरण किया। वर्षगांठ समारोह में 47,30,99,900 रुपए की लागत से तैयार होने वाली 188 परियोजनाओं का शिलान्यास किया, जबकि 29,51,98,000 रुपए की लागत से बनकर तैयार 23 योजनाओं का उद्घाटन किया। कार्यक्रम के दौरान 30,337 लाभुकों में 89,27,46,000 रुपए की परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। चंपई सोरेन ने कहा, आबुआ झारखंड के सपनों को साकार करेगी हेमंत सरकार। झारखंड में हेमंत सोरेन की अगुवाई में चल रही सरकार अबुआ झारखंड के सपनों को साकार करेगी। हेमंत सोरेन के नेतृत्व में मात्र एक साल पुरानी सरकार ने राज्य हित में बड़े बड़े फैसले लिए हैं, जो आने वाले दिनों में धरातल पर दिखेंगे। यह बातें मंगलवार को दुमका के आउटडोर स्टेडियम में हेमंत सरकार की पहली वर्षगांठ पर आयोजित समारोह में संबोधित करते हुए बतौर मुख्य अतिथि परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने की। का सांसद सुनील सोरेन ने कहा, सरकार ने एक साल में जनता को ठगा। पहली वर्षगांठ पर भाजपा के राज्य के हेमंत सरकार को विफल बताया। कहा कि सरकार ने एक साल केवल जनता को ही ठगा, लोगों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ भी किया। मंगलवार को पार्टी कार्यालय में प्रदेश से जारी आरोप पत्र पर सांसद सुनील सोरेन ने कहा कि सरकार के एक साल के कार्यकाल में जनता को बदहाली के सिवा कुछ नहीं मिला। मंत्री मालामाल हुए और सभी विभागों में बिचौलियों प्रथा को बढ़ावा मिला। खबर देवघर से, शहर का मोस्ट वांटेड बाबा परिहस्त और सौरभ केसरी गिरफ्तार। शहर का मोस्ट वांटेड बाबा परिहस्त उर्फ जितेंद्र परिहस्त और सौरभ राज उर्फ सौरभ केसरी को नगर थाना पुलिस ने सोमवार की देर रात गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने दोनों को मंगलवार को कोर्ट में निर्देश पर जेल भेज दिया। मानसरोवर लेन निवासी बाबा परिहस्त की गिरफ्तारी शहर के नर्सिंग टॉकीज के समीप स्थित उसके अड्डे से हुई, जबकि सौरभ केसरी की गिरफ्तारी महावीर अखाड़ा जलसार रोड स्थित उसके घर से की गई। दोनों हत्या, रंगदारी, मारपीट जैसे कई कांडों में आरोपी है। 173.50 करोड़ की परियोजनाओं का हुआ उद्घाटन। 88.96 करोड़ की 1954 योजनाओं का शिलान्यास। राज्य सरकार के प्रथम वर्षगांठ के अवसर पर मंगलवार को केकेएन स्टेडियम में विकास मेला सह ऋण वितरण शिविर का आयोजन किया गया। इस दौरान रांची स्थित मोराबादी मैदान से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा ऑनलाइन देवघर की कई योजनाओं का शिलान्यास, उद्घाटन एवं परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। जिला स्तरीय कार्यक्रम का शुभारंभ उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री, पुलिस अधीक्षक अश्विनी कुमार सिन्हा, पूर्व मंत्री सुरेश पासवान एवं अन्य की ओर से दीप प्रज्वलित कर किया गया।
बैंक अधिकारी बन ठगने वाले 13 देवघर पुलिस की गिरफ्त में, 23 मोबाइल और 35 सिम कार्ड जब्त। साइबर ठगों की धरपकड़ के लिए अभियान जारी है। रविवार की देर रात पुलिस ने मार्गो मुंडा, सारठ, देवीपुर, पालोजोरी और सोनार ठहरी इलाके से 13 साइबर अपराधियों को धर दबोचा। उनके पास से 23 mobile, 35 SIM card, 6 ATM card, 5 passbook, 22,000 नकद बरामद हुए। पाकुड़ से आजसू ने कहा, हेमंत सरकार ने लोगों को ठगने का किया काम। हेमंत सरकार विधानसभा चुनाव में बड़े बड़े झूठा वादा कर आम जनता को ठगने का काम किया है। सरकार के कार्यकाल का एक साल पूरा हो जाने के बावजूद झामुमो व कांग्रेस वादों को पूरा करने में पूरी तरह विफल रही। यह बातें स्थानीय सिद्धू कानू पार्क के समीप मंगलवार को विश्वासघात दिवस पर आजसू के केंद्रीय उपाध्यक्ष अकील अख्तर ने कही। उन्होंने कहा कि आजसू हेमंत सरकार के एक साल कार्यकाल को विश्वासघात दिवस के रूप में मना रही है। कहा कि मौजूदा हेमंत सरकार ने लोगों के वादों को पूरा न करके जनता के साथ विश्वासघात किया है। जामताड़ा में बोले स्पीकर, शिक्षा में पिछड़ा है झारखंड, अभी कोई उद्योग खुल जाए तो बाहर से लाने पड़ेंगे लोग। संपूर्ण देश में झारखंड राज्य शिक्षा के क्षेत्र में पीछे है, वहीं संपूर्ण राज्य में जामताड़ा जिला शिक्षा में पिछड़ा है। ऐसे में सर्वांगीण विकास कैसे संभव है? राजनीतिक से इतर इस कार्य में सभी को मिलकर जिला और राज्य को शिक्षा से ऊपर ले जाना होगा, तभी सर्वांगीण विकास संभव है। ये बातें झारखंड विधानसभा के स्पीकर रविन्द्रनाथ महतो ने हेमंत सरकार के कार्यकाल का एक वर्ष पूरा होने पर मंगलवार को गांधी मैदान में आयोजित समारोह में कही। स्थानीय मरीजों के साथ बंगाल में होता भेदभाव, विधानसभा अध्यक्ष। झारखंड सरकार की पहली वर्षगांठ पर कुंडहित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में नवजात शिशु केयर केंद्र व दंत चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन मंगलवार को विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने किया। वहीं नाला प्रखंड मुख्यालय स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में विधायक प्रतिनिधि वासुदेव हांसदा ने नवजात शिशु केयर केंद्र का उद्घाटन किया। दंत चिकित्सा केंद्र में विधानसभा अध्यक्ष ने अपनी दांतों की भी जांच कराई। खबर साहेबगंज से आलमगीर आलम ने कहा, किए गए सभी चुनावी वादे पूरा करेगी झारखंड सरकार। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि हमारी सरकार सभी चुनावी वादों को समय पर पूरा करेगी। कृषि ऋण माफ किया जाएगा, स्थानीय युवाओं को रोजगार मिलेगा। मंत्री मंगलवार को सरकार के एक साल पूरा होने पर सिद्धू कानू स्टेडियम में आयोजित कार्यक्रमों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कोरोना न होता तो सभी चुनावी वादे पूरे हो चुके होते। कोरोना में सरकार का लक्ष्य लोगों को जान माल की रक्षा करना था। धीरे धीरे सब कुछ सामान्य हो रहा है। विकास कार्य भी होंगे ताकि लोग सिर उठाकर जी पाएंगे। हेमंत सरकार ने डंके की चोट पर एक साल पूरा कर लिया है। सरकार ने एक वर्ष के अंदर जो काम किया हुआ लोगों को दिख रहा है।
हम रोज़ ऐसे ही न्यूज़ लाते रहेंगे। तो यदि आपने अभी तक clean news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले फटाफट सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई अपडेट मिस ना हो।